हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आज है 10 जनवरी 2022 और 10 जनवरी 2022 तक की सुर्खियों में जितने भी प्रश्न रहे उन सारे प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं, दो तीन दिनों से हमारा वीडियो नहीं आ पा रहा था क्योंकि कुछ बिजी रूटीन रहा ऐसा, जिस कारण से हम वीडियो नहीं बना पाए। उसके लिए हम, हमें इस बात का बेहद अफसोस है, लेकिन अब हमारे कंटिन्यू वीडियो चलते रहेंगे और शीघ्र ही हम लोग यूपी स्पेशल lekhpal के लिए, ग्रामीण परिवेश, ये सारे वीडियो आप लोगों को हमारे इसी चैनल पर उपलब्ध मिलेंगे। पहला प्रश्न क्या कह रहा है, राजनीतिक गतिरोध के बीच हाल ही में किस देश के पीएम ने पीएम अब्दुल्ला हमदोक, अब्दुल्ला हमदोक ने इस्तीफा दे दिया। कहाँ के भैया पीएम हैं ये? ये सूडान के राष्ट्रपति थे। अच्छा देखिए, सूडान दो थे, ठीक। अच्छा, इनकी अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर देखिए एक चीज़ लिखी हुई है, ये देखिए हमारे कोई भी वर्ड नहीं होते, किसी ना किसी न्यूज़पेपर की कटिंग का होता है। ये देखिए क्या लिखा हुआ है, Sudan PM resigns amid stalemate between military and civil leaders. इसका मतलब ये है कि देखिए सूडान की स्थिति अगर हम लोग देखें तो सूडान ये है, दिखा, सूडान ये है। तो आप लोगों को एक चीज़ और ध्यान से अगर आप लोग देखेंगे तो ये देखिए, हम आपको सूडान, ये, ये कौन सा भैया महाद्वीप है? अफ्रीका महाद्वीप है, ठीक। ये हमारा इंडिया है, ठीक। ये हमारा क्या है? इंडिया है। अच्छा, अफ्रीका महाद्वीप ही ऐसा महाद्वीप है जहाँ से कर्क रेखा, मकर रेखा, विषुवत रेखा, तीनों रेखाएँ इस महाद्वीप से होकर के गुजरती हैं, ठीक। ये भी आप लोगों को याद रखना है। देखिए यहाँ पर ये थोड़ा गरीब देश होते हैं क्योंकि अफ्रीका वैसे भी काला महाद्वीप कहा जाता है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा उपजाऊ ना तो ज़मीन होती है और भी मरुस्थली का भी प्रभाव रहता है, ठीक। तो यहाँ पर 2019 में यहाँ की जो आर्मी थी, आर्मी ने कब्जा कर लिया था और मतलब जो प्रजातंत्र था उसको समाप्त कर दिया था, आर्मी शासन चलता रहा। तो जिस कारण से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट हुए। तो जब प्रोटेस्ट हुए उसके बाद में ये देखिए, ये आर्मी के जनरल हैं, पहले ये शासन कर रहे थे। कौन शासन कर रहा था? ये, ठीक। लेकिन फिर बाद में जब जनता का काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट होता रहा तो इन दोनों ने मिल करके इनके साथ में गठबंधन हो गया और ये सरकार चलाने लगे। लेकिन जनता को ये चीज़ें भी पसंद नहीं आई। ये देखिए क्या लिखा हुआ, protesters march during a rally against military rule following last month's coup in Khartoum, North Sudan, ठीक। सिक्स जनवरी, ये देखिए दो छः जनवरी 2022 की घटना। इसका मतलब ये है कि वहाँ पे लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे क्योंकि उन्हें मिलिट्री का शासन ही नहीं समझ में आता है। उनके कहने का मतलब ये था मिलिट्री का की जो जिम्मेदारी होती है वो देश की रक्षा करना, राजनीति में भाग लेना नहीं है। देश के अंदर की जिम्मेदारी नेताओं को मिलनी चाहिए जो लोकतांत्रिक तरीके से सरकार चुनी जाए, ठीक। अच्छा, सूडान की राजधानी क्या है? खार्तूम है, ठीक, ये भी आप लोगों को याद रखना है। उसके बाद में भैया अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या कह रहा है, चीता भारत में कब विलुप्त हो गया था? तो उन्नीस सौ बावन में विलुप्त हो गया था, इसका मतलब सत्तर साल विलुप्त हुए हो गए। अच्छा देखिए एक चीज़ और है, आप लोग कहते होंगे तो भारत में तो इतने तो टाइगर रिजर्व हैं, ये किस लिए? ये भैया यहाँ पर वो चीता नहीं है, टाइगर हैं। टाइगर और चीता में अंतर होता है। चीता वो होता है जो सौ से भी ज़्यादा किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से दौड़ सकता है, ये टाइगर नहीं दौड़ सकती, ये टाइगर रिजर्व हैं, ठीक। चीता इसीलिए क्या किया गया है कि ये देखिए fifty cheetahs set to return to India Indian forest half century after they went extinct in country. मतलब उन्नीस सौ बावन में हमारे यहाँ से चीता विलुप्त हो गए थे। अब पचास वर्षों जब से वो विलुप्त हो गए तब अब फिर से इनको लाया जा रहा है। कहाँ से लाया जा रहा है? अफ्रीका से लाया जा रहा है, ठीक। अच्छा देखिए ये action plan launched as cheetah all set to return says Bhupendra Yadav. Bhupendra Yadav ने कहा कि भैया हम भारत में फिर से चीता ला रहे हैं। ये चीता है, ये काफ़ी लंबा होता है और ये क्या करता है, ये दोनों पैर इसके बराबर पड़ते हैं, जिस कारण से इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, सौ किलोमीटर प्रति घंटा तक की स्पीड से ये दौड़ सकता है, ठीक। अच्छा इसकी बात की जाए तो ये देखिए पूरा प्लान बना लिया गया है कि जिस कारण से उसके बाद ये देखिए ये हमारे चीता है, ठीक। टाइगर और चीता में हमने पहले भी बताया है कि इन दोनों में अंतर होता है, तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा। तो फिफ्टी चीता हमारे यहाँ पर लाने की प्लानिंग बन रही है और सत्तर साल विलुप्त हुए हो गए हैं, ठीक। इनके बारे में ये देखिए जैसे उन, चलो ठीक है, इसके बारे में बहुत ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है कि हाल ही में किस उच्च न्यायालय ने अदालत की अवमानना का सामना कर रहे एक पत्रकार को केवल अंग्रेजी में बोलने के लिए कहा? तो भैया किसने कहा? ये कहा भैया गुजरात हाई कोर्ट ने। गुजरात हाई कोर्ट ने कहा कि आप हाई कोर्ट की जो भाषा है वो अंग्रेजी है, इसलिए आप सिर्फ और सिर्फ अंग्रेजी में बात कीजिए, ठीक। ये देखिए क्या लिखा, a contemnor appearing as a party in a person before the Gujarat high court. तो गुजरात हाई कोर्ट ने तीन जनवरी को कहा कि भैया ये देखिए क्या लिखा, speak in English and addressing the court in Gujarat, ठीक। तो ये सारी चीज़ें इन्होंने बोली हुई हैं। अच्छा ये लिखा कहाँ पे, आर्टिकल भाषाओं के बारे में हमारे संविधान में किस उसमें दिया गया है? आर्टिकल 343 में 22 भाषाओं को दर्जा दिया गया है। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कैग की एक नई रिपोर्ट ने चेतावनी दी है कि किस राज्य के गांधी सागर बाँध को तत्काल मरम्मत की आवश्यकता है। तो भैया कौन सा बाँध है वो? मध्य प्रदेश में गांधी सागर बाँध। देखिए ये काफ़ी पुराना बाँध है, तो गांधी सागर बाँध ये देखिए लिखा भी हो, Gandhi Sagar in MP needs immediately repair, CAG report में ये कहा गया। देखिए इसमें प्रॉब्लम क्या हो जाती है, देखिए इसमें प्रॉब्लम ये हो जाती है, इसकी जो दीवारें होती हैं ये इनमें दरार पड़ जाती है, जिस कारण से ये मतलब इनसे ये देखिए ये हमने फिगर भी दिखाया, ये देखिए जैसे ये क्रैकिंग आ गई यहाँ पे, दिख रहा है आपको। ये कॉमन प्रॉब्लम होती है डैम्स के साथ में। और इनमें इतना अधिक मात्रा में पानी होता है तो अगर ये पानी टूट, ये डैम टूट जाते हैं तो सिर्फ एमपी में ही नहीं, इससे बहुत अधिक प्रभाव कहीं ना कहीं राजस्थान में भी पड़ेगा जा करके, बहुत सारे जगहों पे बाढ़ आ जाएगी, ठीक। उसके बाद में देखिए अगर हम लोग इनकी समस्याओं के बारे में भी बताएँ तो ये जो डैम थे, अगर आप लोग देखें, Indian dams are very old and built according to the rainfall pattern of the past decade, मतलब पिछले दशकों में जिस तरीके की बारिश होती थी उस हिसाब से बनाए गए थे। अब क्या हो रहा है भैया, erratic rainfall in recent years has left them vulnerable because of which them problems are happening. कि अब देखो अनियमित वर्षा होती, पहले क्या होता था सीजनल वर्षा होती तो जिस कारण से ये समस्या नहीं होती थी, ठीक। उसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो हमारे देश में कितने बाँध हैं, India has over 5200 dams, ठीक। हमारे देश में लगभग कितने डैम्स हैं, 5200 डैम हैं, ठीक। ये भी आप लोगों को याद रखना है। उसमें कुछ छोटे बड़े भी डैम हैं। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है, किस राज्य में आयोजित एक सेमिनार के दौरान महिला के सिर पर थूकने स्पिटिंग के आरोप में हेयर स्टाइलिस्ट जावेद हबीब के खिलाफ police मामला दर्ज किया गया। तो किस कहाँ भैया किया गया है, उत्तर प्रदेश में किया गया है। देखिए इसमें क्या हुआ है कि हालांकि इन्होंने माफ़ी मांग ली है, इन्होंने बोला हुआ कि अगर मेरे इस कारण से किसी को हर्ट हुआ हो तो उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ, लेकिन इनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली गई है। और ये देखिए क्या लिखा हुआ है, FIR digest and protest, Javed Habib lands in trouble after spitting controversy issue apology, ठीक। ये देखिए तो ये मतलब ये हालांकि ये गलत चीज़ भी है क्योंकि कोरोना काल चल रहा है, वैसे भी किसी को साथ में इस तरीके का व्यवहार नहीं होना चाहिए। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न अगला प्रश्न क्या कह रहा है? स्वच्छ गंगा राष्ट्रीय, स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन के महानिदेशक के रूप में किसे नामित किया गया है? तो जी अशोक कुमार को नामित किया गया है। देखिए क्या कह रहा है कि central elevates top IAS officer G Ashok Kumar as DG national mission for clean Ganga के लिए इनको नामित किया गया है। ठीक, उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है कि कौन सा उच्च न्यायालय भारत का पहला कागज रहित उच्च न्यायालय बनाए बनेगा? तो कौन भैया बनेगा? केरल उच्च न्यायालय बनेगा। ठीक, अच्छा केरल की बात आती है तो साइलेंट वैली, साइलेंट वैली जो नेशनल पार्क है ये कहाँ है? केरल में। ये काफ़ी फेमस है तो इसको आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे 25वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव की मेजबानी के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चुना है? तो किसे भैया? तो सबसे पहले तो कौन सा है 25वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव, किसे चुना है? पुदुचेरी को चुना है। अब देखिए ये जो राष्ट्रीय युवा महोत्सव है कब मनाया जाता है? नेशनल यूथ डे, ये आप लोगों को याद रखना है। स्वामी विवेकानंद की जयंती पर 12 जनवरी को मनाया जाता है। ठीक, ये मतलब इम्पोर्टेंट डेज में भी आ जाता है कि ये राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? 12 जनवरी को मनाया जाता है। किसके जन्मदिन पर? स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन पर मनाया जाता है। ठीक, अब देखिए इस उत्सव की मेन खास बातें क्या रहेंगी, क्या रहेगा? Festival is likely to draw around seven thousand youth. कितने युवा भाग लेंगे? सात हज़ार युवा भाग लेंगे। In the age of group 18 से 22 साल के वो युवा होंगे अक्रॉस द कंट्री. ठीक, around 500 youths from the Puducherry will take part in event, और लगभग 500 युवा पुदुचेरी से भी इसमें भाग लेंगे। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि हाल ही में 5 जनवरी 2022 को किस योजना को 7 वर्ष पूरे हुए? किसे भैया पूरे हुए? उजाला योजना को। देखिए उजाला और उज्ज्वला दो योजनाएँ हैं, दोनों योजनाओं में डिफरेंस है। जो उजाला योजना है वो किससे संबंधित है? एलईडी से संबंधित है। लेकिन अगर उज्ज्वला योजना की बात करें तो एलपीजी सिलेंडर से संबंधित है। दोनों में फर्क याद रखना, दोनों को एक जैसा मत समझिएगा। अब देखिए इसमें जो सात ये स्टार्ट कब हुई थी उजाला योजना? 5 जनवरी 2015 को। अब देखिए इसमें क्या था कि दस दस रुपए के एलईडी बल्ब बांटे जाएंगे केंद्र सरकार द्वारा, जिसमें सब्सिडी दी जाएगी। और इसमें देखिए इसके तहत क्या क्या किया गया है और 2022 में 5 साल पूरे हो गए।
सात साल पूरे हो गए। अब देखिए इससे फ़ायदा क्या हुआ, इससे भैया तीस हज़ार बयासी मिलियन किलोवाट एक तो ऊर्जा बची और बारह हज़ार तैंतीस करोड़ केंद्र सरकार के रुपए बचे, प्लस को रिडक्शन पर ईयर। और इतना भैया जो प्रदूषण होता था कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन भी कम हुआ। देखिए मेन चीज़ क्या होती है कि जैसे जब जितनी ज़्यादा हम लोग बिजली यूज करेंगे तो बिजली किससे बनती है? हमारे यहाँ पे तो सोलर एनर्जी है, विंड एनर्जी उतनी ज़्यादा तो है नहीं अभी। सो, और इलेक्ट्रिक एनर्जी वो आपके डैम है, डैम से एनर्जी प्लस ये आपके जो कोयले से ऊर्जा बनती है। और हमारे यहाँ पे सबसे ज़्यादा अभी बिजली किससे बनती है? कोयले से बनती है। तो इसलिए कोयले से प्रदूषण भी ज़्यादा होता है। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि हाल ही में किस संगठन को पाँच नए अस्थायी सदस्य मिले हैं? तो यूएनएससी को मिले हैं, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को। अच्छा देखिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में सदस्य टोटल कितने होते हैं? पंद्रह सदस्य होते हैं। नए कौन कौन से बने बने हुए? ये देखिए Albania, Brazil, Gabon, Ghana and UAE, ये पाँच सदस्य मिले हैं। अच्छा देखिए हमने बोला टोटल सदस्यों की संख्या कितनी होती? पंद्रह होती है, जिसमें पाँच परमानेंट सदस्य होते हैं, दस नॉन परमानेंट सदस्य होते हैं। जो दस नॉन परमानेंट सदस्य होते हैं उनका हर दो वर्ष बाद कार्यकाल चेंज हो जाता है, उनका कार्यकाल दो वर्षों के लिए ही होता है। अच्छा इसके साथ में एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा, ये पांच परमानेंट सदस्य कौन-कौन से हैं, उसमें कौन-कौन सा आता है? चाइना, रसिया, यूके, फ्रांस और अमेरिका। ठीक, ये परमानेंट सदस्य हैं। जब कभी भी आप लोगों ने सुना होगा वीटो पावर लगा दिया, वीटो पावर ये पांच ही देशों के पास है, तो पांच ही देश वीटो पावर का यूज करते। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या कह रहा है, हाल ही में अनाथों की मां के नाम से विख्यात किस हस्ती का निधन हो गया? तो भैया किसका निधन हो गया? सिंधुताई सत सपकाल का। ठीक, ये भैया कहाँ की रहने वाली थी? महाराष्ट्र की रहने वाली थी। इनको अनाथों की माँ के नाम से जाना जाता था। इन्होंने भैया अपने जीवन, इनका जन्म कब हुआ था? चौदह नवंबर 1948 को जन्म हुआ था। और इन्होंने ये पद्मश्री से भी सम्मानित महिला हैं। और इन्होंने मतलब बहुत सारे अनाथ बच्चों के लिए इन्होंने बताया, जो ये खुद अपनी मतलब कहानियों में बताया करती थी कि मतलब इन्होंने कई बार इनका हमने इंटरव्यू देखा तो उसमें इन्होंने खुद बताया कि इन्होंने जो शमशान घाट में लकड़ियाँ जलती थी, जो लकड़ियाँ बच जाती थी वही लकड़ियाँ उठा करके बच्चों के लिए खाना बनाती थी। धीरे धीरे इन्होंने बहुत सारे काम किए, जिस कारण से इन्हें लोगों ने समर्थन किया और धीरे धीरे ये बहुत ही फेमस हो गई और इनके अपने कार्यों के लिए जानी जाने लगी। इसीलिए इनको अनाथों की माँ के नाम से बोला गया और इनको राजकीय सम्मान के साथ में इनका अंतिम संस्कार किया गया। ये देखिए, ठीक। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? हाल ही में किसे विस्तारा के सीईओ के पदभार के रूप में संभाला है? तो किसने भैया संभाला है? विनोद कन्नन ने। ठीक? अब देखिए, विस्तारा की अगर हम लोग बात करें तो ये एयरलाइन है तो अगर ये टाटा की है। अच्छा देखिए, टाटा का नाम तो आपने लोगों ने काफ़ी सुना होगा। इसकी स्थापना कब हुई थी? ये भैया जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ अड़सठ में। ये देखिए, ठीक। अच्छा किसने स्टार्ट की थी? जमशेद जी टाटा ने, ठीक। और इन्होंने उस समय स्टार्ट क्या किया था? Tata buys bank bank oil mill, मतलब एक दिवालिया तेल कंपनी थी, मिल थी, उसको इन्होंने खरीदा था, जिसको उन्होंने kicking off Tata groups journey start किया था। उसके बाद में आज के समय में भैया चाहे मेटल के क्षेत्र में हो, आईटी के क्षेत्र में हो, फाइनेंशियल हो, ऑटोमेटिव हो, रिटेल हो, इंफ्रा हो, टेलीकॉम हो, टूरिज्म एंड ट्रेवल हो, ट्रेवल हो, एरोस्पेस एंड डिफेंस हो, हर क्षेत्र में आपको टाटा के प्रोडक्ट, नमक तक का आपको टाटा का प्रोडक्ट मिल जाता है, ठीक। ये भी आप लोगों को याद रखना है। उसके बाद में कुछ महत्वपूर्ण दिवस हैं जो आप लोगों को याद होने चाहिए, जैसे 9 जनवरी को क्या मनाया जाता है? प्रवासी भारतीय दिवस। अच्छा, ये प्रवासी जो भारतीय दिवस है ये किसके उसमें मनाया जाता है? आप लोगों को पता होगा कि इसी के दिन महात्मा गांधी का साउथ अफ्रीका से इंडिया वापस आए थे। उसके बाद में 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है और वैसे राष्ट्रीय हिंदी दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है। चौदह सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है, ठीक। अच्छा, 24 जनवरी को क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय बालिका दिवस। 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस और 10 फरवरी को नेशनल डीवार्मिंग डे मनाया जाता है। 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है और 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस भी मनाया जाता है। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट डेज थे, ये आप लोगों को याद रखिएगा। और एक प्रश्न हमारा और रह गया है, ये भी आप लोग देख लीजिएगा। कह रहा है कि केंद्रीय आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने हार्टफुल इंटरनेशनल योग अकादमी की आधारशिला कहाँ रखी? तो कहाँ रखी भैया? हैदराबाद में रखी है। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो अतुल केशव को नियुक्त किया गया है। हमारा लास्ट प्रश्न बचा हुआ है, क्या कह रहा है? कौन सा राज्य देश का पहला एलपीजी सक्षम और धूम्रपान मुक्त राज्य बना है? तो कौन भैया बना हुआ है? हिमाचल प्रदेश बना हुआ है, ठीक। हंड्रेड परसेंट वैक्सीनेशन वाला भी राज्य कौन है? हिमाचल प्रदेश है। हंड्रेड परसेंट एलपीजी कनेक्शन देने वाला राज्य हिमाचल प्रदेश है। तो ये सारी चीज़ें भी आप लोगों को याद रखनी है। आज का सेशन हमारा कैसा रहा इस पर आप अपने विचार अवश्य दें। अगर हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों में शेयर करें। Okay, thank you for watching.